Hi everyone, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं Rahul Jaiswal एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल Jrtutorials में। फ्रेंड्स, आज अगेन आपके सामने एक मोस्ट इंपॉर्टेंट साइंस का Lecture video लेकर आ गया हूं, जिसमें हम पढ़ने वाले हमारे सेवन्थ स्टैंडर्ड के लिए साइंस सब्जेक्ट का जो हमारा चैप्टर चल रहा था, पार्ट टू के पार्ट का हमारा चल रहा था दोस्तों, जिसका नाम है चैप्टर नंबर 15 material We use. दोस्तों, इसके पहले ही हमने जस्ट चैप्टर नंबर 14 जो था हमारा, जिसमें हमने elements, compound and mixture totally complete किया था। उम्मीद करता हूं आपने वो चैप्टर जरूर से देखा होगा। अगर नहीं देखा है तो आप जाके हमारे वीडियो सेक्शन में, प्लेलिस्ट सेक्शन में आप जाके देख सकते हो। तो ये जो हमारा पार्ट टू चल रहा है, इसमें हम शुरुआत करें एक नया चैप्टर जिसका नाम है material We use. तो आज इसका पहला Lecture है। तो सबसे पहली बात दोस्तों, ये चैप्टर में हम लोग को पढ़ना क्या है, material We use. इसका मतलब ये होता है कि हम हमारे डे टू डे लाइफ में हम हमेशा पूरा दिन निकालते हैं, ठीक है ना। हम कितने साल से, लाइक अभी मेरा एज जो हो गया लगभग 25 इयर्स ऑफ एज हो गया, आप लोग का 14 15 चल रहा है। तो आपने बचपन से लेके हर दिन कुछ ना कुछ सामान जो है यूज किया होगा अपने डे टू डे लाइफ में, हर दिन एवरीडे लाइफ में कुछ ना कुछ यूज करते हैं। तो ये जो चैप्टर है दोस्तों, इसमें कुछ हम लोग को लाइक टॉपिक्स ऐसे पढ़ने हैं जो हमें, जो सामान ऐसे होते हैं जो हम डेली यूज करते हैं, लेकिन उसके बारे में हमने कभी जाना नहीं कि वो क्या होता है और वो कैसे बनता है और उसके अंदर क्या क्या कंपोनेंट्स प्रेजेंट होते हैं। तो वो हम इस चैप्टर के माध्यम से आपको बताने वाले हैं, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। ओके, तो सबसे पहली बात ये होता है दोस्तों, हम लाइक डेली यूज क्या करते हैं, जैसे कि आप सुबह उठोगे, ठीक है ना, वॉशरूम वगैरह जब जाते हो आप, तो सबसे पहले आपको अपना दांत जो है, यानी कि जो तीथ होता है उसको क्लीन करना होता है, ठीक है। तो तू जो तीथ होता है आपका, जो टूथ होता है, उसको कैसे क्लीन करते हो आप? With the help of your brush and toothpaste. तो ब्रश तो हम लोग चलो बाजू में रखेंगे, लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट चीज है यहाँ पे टूथपेस्ट। तो वो टूथपेस्ट क्या होता है, वो कैसे बनता है एंड वो तीथ में कैसे जाके क्लियर करता है, वो सभी चीज डिस्कस करेंगे। एंड जैसे कि आपको पता है दोस्तों कि हर चीज का ना एक नेचुरल सोर्स होता है और एक दूसरा मैनमेड सोर्स होता है, यानी कि एक चीज नेचुरली हमें मिलती है, ठीक है, नेचर से, और दूसरी चीज ऐसी होती है जो हम लोग बनाते हैं खुद, यानी कि मैनमेड होती है। तो जैसे कि अगर मैं क्लीनिंग ऑफ टीथ की बात करूं, यानी कि दांत की सफाई की बात करूं, तो अर्लियर डेज में क्या होता था, पुराने जमाने में क्या होता था कि लोग जो है ना, टूथपेस्ट वगैरह होता नहीं था, कंपनीज वगैरह तो होते नहीं थे ना। आज से सौ साल पहले की बात करूं मैं, पचास साल पहले की बात करूं, ठीक है, तो ये टाइम पे कंपनीज नहीं होती थी। आज के डेट में बहुत सारी कंपनीज है टूथपेस्ट की, आप जो डेली यूज करते होंगे घर पे, ठीक है, बट वो कंपनीज नहीं हुआ करती थी। तो लोग क्या यूज करते थे, तो वो टाइम पे जो लोग यूज किया करते थे वो राख यूज किया करते थे, यानी कि ऐश। राख होता है ना, आपको पता होगा, कोई भी चीज जब जलता है, खासकर लकड़ियां जब जलती है तो उसमें से पाउडर बन जाता है जलने के बाद, उसको बोलते हैं राख, ऐश बोलते हैं। अब वो जो ऐश होता था वो लोग क्या करते थे, वो सीधा सीधा उसको पानी में गीला करके वो ऐश से घस लेते थे दांत को, जिससे जो भी इंप्योरिटीज होती थी दांत में से वो निकल जाती थी एंड कुल्ला वगैरह करने के बाद वो सब चीज क्लियर हो जाता था। कुछ लोग जो है वो लेमन का इस्तेमाल करते थे, नींबू जो होता था, नींबू और सॉल्ट का मिक्सचर इस्तेमाल करते थे। तो यही सब चीज जो नेचुरल तरीके से होता था ना, उसी को कंपनी ने नोटिस किया एंड वही इंग्रेडिएंट्स को यूज करके as a man made form तैयार किया, यानी कि टूथपेस्ट तैयार किया। तो सबसे पहले टॉपिक हमें वही पढ़ना है दोस्तों, जिसका नाम क्या है, टूथपेस्ट, ठीक है। टूथपेस्ट हम लोग देख लेते हैं कि क्या होता है टूथपेस्ट एंड इसमें क्या क्या इंग्रेडिएंट्स हो सकते हैं, ठीक है। तो toothpaste is nothing but it is which is used to clean our teeth, ठीक है, हमारे दांतों को साफ करने के लिए काम आता है। सबसे बेसिक एंड प्राइमरी यूज जो होता है कोई भी टूथपेस्ट का यही होता है।
ओके, और बात करें जो आपको मैंने बताया कि नेचुरल तरीके से चलो हम इसको यूज करते थे, लेमन हो गया, कोयला हो गया, राख हो गया, ये सब चीज हम लोग पुराने जमाने में इस्तेमाल करते थे। लेकिन आज के डेट में तो टूथपेस्ट कोई कंपनी बनाती है, मैन्युफैक्चरिंग कंपनी बनाती है, एक्स वाई जेड जो भी होगी, लेकिन उसमें इंग्रीडियंट्स क्या होता है, तो अगर हम इंग्रीडियंट्स की बात करें तो उसमें सबसे इंपॉर्टेंट इंग्रीडियंट्स है कैल्शियम कार्बोनेट, यानी कि जिससे आपका दोस्तों वो टाइल्स वगैरह बनते हैं ना, वो कैल्शियम कार्बोनेट उसके अंदर प्रेजेंट होता है, ठीक है। डोंट वरी, आप लोग उसको खाते नहीं हो, यानी कि पेट में नहीं डाल रहे हो तो, तो आपको नुकसान नहीं पहुंचता है। आप टूथपेस्ट को अगर सिर्फ टीथ को ब्रश करने के लिए यूज करते हैं उसके बाद उसको निकाल देते हो बाहर with the help of water, कुल्ला वगैरह करके, तो वो अंदर नहीं जा रहा है, इसका मतलब आपको कोई नुकसान नहीं पहुंच रहा है, उल्टा आपके दांत क्लीन हो रहे हैं। तो कैल्शियम कार्बोनेट जो होता है दोस्तों, ठीक है, कैल्शियम कार्बोनेट हो गया, ये एक चीज हो गया। और हम बात करें दोस्तों तो इसमें होता है कैल्शियम हाइड्रोजन फॉस्फेट, ठीक है ना, कैल्शियम कैल्शियम हाइड्रोजन फॉस्फेट, ये दो चीज इसमें इस्तेमाल होती है जिससे आपका टूथपेस्ट जो है बनता है। तो नॉर्मली ये सब क्या है, अभी मैं बात करूं ये जो कैल्शियम कार्बोनेट हो गया, कैल्शियम हाइड्रोजन फॉस्फेट हो गया, दे आर नथिंग बट एक टाइप के कंपाउंड्स होते हैं जो कि किससे बनते हैं, एलिमेंट से बनते हैं, जो कि हमने ऑलरेडी पढ़ा हुआ है हमारे प्रीवियस चैप्टर में कि एलिमेंट्स के कैसे कंपाउंड बनते हैं, मिक्सचर बनते हैं, तो उसी से ये सब चीज बने जाते हैं। और ये जो इंग्रीडियंट्स होते हैं जिसको मिला के एक तरीके से पेस्ट बनाया जाता है, ठीक है, जिसको आप टूथपेस्ट बोलते हो ना, तो टूथ का पेस्ट है वो, टूथ पे लगाने वाला पेस्ट है, तो एक पेस्ट बन जाता है, एक ऐसा एक सेमी सॉलिड लिक्विड बन जाता है जिसको आप लेके अपने टीथ पे लगाओगे with the help of brush, तो वो क्या करता है, टीथ को पॉलिश करने का काम करता है, यानी कि क्लीन करने का काम करता है, जिससे आपके जर्म्स एंड बैक्टीरिया जो होते हैं वो किल होते हैं। साथ ही में जो प्लाक होता है, प्लाक मतलब जो पीलापन होता है ना दांत में, वो धीरे धीरे निकल जाता है वहां पे, ठीक है। एंड इसका मेन काम यही है कि इसके अंदर ना एक और चीज होता है दोस्तों जिसका नाम है फ्लोराइड। तो वो लोग फ्लोराइड भी डालते हैं, फ्लेवर्स वगैरह तो डालते हैं, उसकी हम चर्चा नहीं करेंगे, लेकिन हम केमिकल कंपोनेंट्स की बात कर रहे थे। तो इसमें क्या होता है, फ्लोराइड प्रेजेंट होता है। तो फ्लोराइड क्या करता है, आपके दांतों को ना स्ट्रेंथनिंग का काम करता है, यानी कि मजबूत बनाता है। तो जो भी दांत आप यूज करते हो, यानी कि टूथपेस्ट जो यूज करते हो ब्रश के साथ आपके टूथ में, तो वो क्या करता है, आपके दांत को क्लीन कर रहा है, पॉलिश कर रहा है, जर्म्स मार रहा है, लेकिन साथ ही में आपके दांतों को मजबूत भी कर रहा है, ताकि आपके जो दांत हो वो लाइफ टाइम चल सके। लाइफ टाइम मतलब जब भी आप एज में जाएंगे, फिफ्टी सिक्सटी सेवेंटी के एज में जाएंगे, तब तक वो दांत जो है वो अच्छे से चल पाए, ठीक है। और साथ ही में जो दांतों के ऊपर इनेमल होता है, इनेमल मतलब क्या होता है, एक तरीके से कोटिंग होता है, आपने देखा होगा दांतों में एक तरीके से ऊपर कोटिंग होता है, उसको इनेमल बोलते हैं। तो इनेमल को भी मजबूत करता है, ठीक है, और ये जो मसूड़े होते हैं उसको स्ट्रांग बनाता है, ये चीज आपको ध्यान में रखना है। तो ये था हमारा सबसे पहला टॉपिक आज का, जिसका नाम था टूथपेस्ट। एक और टॉपिक के बारे में आज चर्चा करना चाहूंगा आपसे, जिसको हम लोग बोलते हैं डिटर्जेंट्स। अब डिटर्जेंट्स का मतलब क्या होता है, ठीक है ना, okay, where is my, okay, ठीक है दोस्तों, तो टूथपेस्ट हो गया हमारा। डिटर्जेंट्स हम लोग देख लेते हैं क्या होता है डिटर्जेंट्स, ठीक है। अब डिटर्जेंट्स मतलब क्या होता है, जैसे कि आपको पता है दोस्तों, कुछ चीज हमें क्लीन करना है, जैसे कि अब अगर हम बात करें कुछ कपड़े हैं गंदे हो चुके हैं, सॉइल्ड हो चुके हैं, यानी कि मिट्टी लग गया है, धूल मिट्टी लग गया है, कुछ अलग चीजें लग गई, तो उसको धोना पड़ता है। तो सिर्फ आप पानी में डुबा के निकालो या फिर पानी में डाल के उसको ऐसा निचोड़ो उसको, तो क्या धूल मिट्टी पूरा क्लीन हो जाता है क्या? नहीं। तो इसके लिए हमें क्या चाहिए होता है, कुछ ऐसे मटेरियल चाहिए रहते हैं जो उसके अंदर जाके, यानी कि जो कपड़ा है आपका उसके अंदर जाके उसके थ्रेड जो होते हैं, जो धागे होते हैं, क्योंकि जितने भी कपड़े होते हैं वो सब धागे से ही बने होते हैं, करेक्ट है ना, इतने स्ट्रांगली अटैच होते हैं, तो उसके अंदर घुस के वो इंप्योरिटीज को यानी कि गंदगी को निकालने वाला चाहिए। तो वो क्या होता है, डिटर्जेंट्स वैसा काम करते हैं। तो ये क्या करता है वो मैं आपको बताऊंगा डिटर्जेंट्स के केस में। सबसे पहली बात, डिटर्जेंट जो होता है नॉर्मली अगर हम बात करें, वो जो होता है दो तरीके से हो सकते हैं। डिटर्जेंट्स का जो इस्तेमाल होता था पुराने जमाने में, क्योंकि पुराने जमाने में जैसे मैंने बोला जैसे टूथपेस्ट नहीं हुआ करते थे, लोग कोयला और राख का इस्तेमाल करते थे, सेम उसी प्रकार जो डिटर्जेंट्स होते हैं ना वो भी पुराने जमाने में नहीं होते हैं, ठीक है ना। डिटर्जेंट्स, ओके स्पेलिंग बराबर है, डिटर्जेंट्स, ओके। तो पुराने जमाने में लोग क्या होते थे, पाउडर उनके पास होता नहीं था। आज के डेट में आप बहुत सारी चीज इस्तेमाल करते हो, सर्फ इस्तेमाल करते हो, डिटर्जेंट इस्तेमाल करते हो, लेकिन पुराने जमाने में वो सब नहीं था ना दोस्तों। तो आप क्या करोगे दोस्तों, वो टाइम पे क्या होता था कि लोग ना नेचुरल डिटर्जेंट का इस्तेमाल करते थे। अब वो नेचुरल डिटर्जेंट्स क्या होता है, जैसे कि अगर मैं बात करूं सबसे पहले कि नेचुरल डिटर्जेंट्स, ठीक है, तो नेचुरल डिटर्जेंट्स क्या होता था, एक यहाँ पे कंपोनेंट्स आते हैं जिसको बोलते हैं रीठा एंड शिकाकाई, ठीक है, उसको हिंदी में बोला जाता है। और आप लोग ये चीज भले आपको नहीं पता होगा, लेकिन अपने मम्मी और पापा को जरूर से पूछना, या फिर आपके दादा दादी होंगे उनको जरूर पूछना कि what do mean by reetha and एक शिकाकाई होता है, ठीक है ना। ये क्या होता है, शिकाकाई, ओके। ये एक ऐसे मटेरियल है, एक ऐसे नेचुरल चीज है जो अगर पानी में हम डालेंगे और उसको थोड़ा सा मिक्स करने की कोशिश करेंगे तो उसमें से लादर निकलेगा, यानी कि झाग निकलेगा। एंड वही झाग के हेल्प से पुराने जमाने में कपड़े धोया करते थे लोग एंड क्लीन किया करते थे। तो ये चीज ध्यान रखना, वो नेचुरल तरीके से earlier days fifty years sixty years पहले यूज किया करते थे। आज के जमाने में एकदम ना के बराबर हो गया, क्योंकि डिटर्जेंट्स वगैरह जो मिलते हैं वो एकदम सस्ते मिलते हैं, हर कोई जो है अफोर्ड कर सकता है। ये चीज आपको ध्यान में रखना है। और साथ ही में अगर हम बात करें डिटर्जेंट्स के अंदर, तो जैसे कि ये जो रीठा की मैंने जो बात किया, जिसको बोलते हैं हम लोग सोप नट, ये जो रीठा है इसको इंग्लिश में बोलते हैं सोप नट बोलते हैं। और ये जो शिकाकाई है दोस्तों, इसको कहा जाता है सोप पॉड, ठीक है ना। ये चीज आपको नाम याद रखना है, आपको बहुत काम आएगा आगे जब पढ़ाई करोगे तो। तो reetha is known as soap nut, shikakai is known as soap pod. इसका इस्तेमाल करते हैं पानी में लोग क्या करते थे, इसको डालते थे एंड उसको यूज किया करते थे। लेकिन आज के जमाने में जो डिटर्जेंट्स इस्तेमाल होते हैं वो क्या इस्तेमाल होते हैं, washing soda, washing powder, liquid soap और शैंपू एज ए डिटर्जेंट जो है इस्तेमाल होता है। अलग अलग तरीके से लोग इसको इस्तेमाल करते हैं एंड इससे कपड़े वगैरह धोते हैं। क्लियर है? अब ये तो बात हो गई, मैंने डिटर्जेंट्स बता दिया आपको, टूथपेस्ट समझ में आ गया। एक छोटा सा एक्सपेरिमेंट टाइप में बताना चाहूंगा कि if you want to make your detergents at your home या फिर लैबोरेटरी में आपको डिटर्जेंट जो है वो खुद ही बनाना है, तो आपको क्या करना पड़ेगा, आपको एक लेना पड़ेगा, एक क्लीन वाटर ले लो आप, ठीक है, साथ ही में आपको पानी ले लेना है और ऑयल ले लेना है और थोड़ा सा डिटर्जेंट ले लेना है, ठीक है। तो आप क्या बना सकते हो, सोप बना सकते हो, उसका डिटर्जेंट केक बना सकते हो। क्लियर है? तो आपको बस यही करना है कि ग्लास में लेना है थोड़ा पानी, ठीक है, पानी में थोड़ा सा ऊपर आप ऑयल डाल दो एंड ऑयल और पानी को जोर जोर से मिक्स करो। तो मिक्स करने पे क्या होगा, वी नो दैट कि ये चीज आप घर पे आज ही करके देखना कि थोड़ा सा आपके घर में अगर ऑयल होगा तो वो ले लो, थोड़ा सा ज्यादा मत लेना, वेस्ट हो जाएगा, मम्मी चिल्लाएगी, ठीक है। तो आपके घर में थोड़ा सा पांच कांच के ग्लास में या फिर एक कोई बॉटल होगा छोटा सा, उसमें थोड़ा पानी ऐड कर दो, थोड़ा ऑयल ऐड कर दो, दोनों को मिक्स करने की कोशिश करो। तो सबसे पहले सवाल मेरा, मेरा ये है आप लोग के लिए, क्या वो पानी और ऑयल दोनों मिक्स हो पाएंगे क्या? जी नहीं, बिल्कुल हमें पता है कि दोनों अलग अलग चीजें मिक्स नहीं हो सकते। लेकिन अब आपको क्या करना है, आपके घर में अगर डिटर्जेंट होगा तो थोड़ा सा डिटर्जेंट लेके उसी बॉटल में डाल देना, यानी कि ऑयल और पानी का जो मिक्सचर था उसके अंदर डाल देना है और अब उसको विगरसली शेक करना है, यानी कि बहुत जोर से क्या करना है, उसको शेक करना है। और शेक करने के बाद आपको ऑब्जर्व करना है, अब जो सॉल्यूशन होगा ना वो टोटली मिक्स हो गया होगा, यानी कि पानी, ऑयल और वो डिटर्जेंट जो होगा वो टोटली मिक्स होके एक होमोजीनियस मिक्सचर बन गया होगा। होमोजीनियस मिक्सचर मतलब क्या होता है, पूरा मिल जाना, घुल मिल जाना। तो उसको हम लोग क्या बोलेंगे, एक तरीके से डिटर्जेंट सॉल्यूशन बोलेंगे। और वो उसका जो कलर होगा वो कलर जो हो जाएगा लगभग मिल्की, यानी कि दूध जैसा कलर उसका दिखने लगेगा, मिल्की हो जाएगा, ठीक है। तो ये क्यों हुआ, इसके पीछे साइंटिफिक रीजन क्या है? तो रीजन ये है कि वाई दिस हैपनिंग, सबसे पहले सवाल ये आता है। तो जैसे कि मैं आपको बोला कि समझ लो ये मेरा वाटर का एक मॉलिक्यूल है, ठीक है ना, और एक तरीके से मेरा ये डिटर्जेंट का मॉलिक्यूल है, ठीक है। तो जब वाटर का मॉलिक्यूल और डिटर्जेंट का मॉलिक्यूल एक दूसरे से अटैच हो जाएंगे तो ये दोनों आपस में मिक्स नहीं हो पाएंगे, बिकॉज इसमें क्या होता है कि जो डिटर्जेंट्स के मॉलिक्यूल होते हैं वो थोड़े बड़े होते हैं, वाटर के मॉलिक्यूल थोड़े छोटे होते हैं, दोनों आपस में मिक्स नहीं हो सकते। लेकिन जैसे ही इसमें मैंने एक थर्ड पार्टी डाल दिया, यानी कि एक तीसरा चीज इंग्रेडिएंट डाल दिया, तो तीनों चीज मिलने के बाद क्या हो जाएंगे, यहां पे ये तीनों जो है आपस में मिल जाएंगे। क्योंकि डिटर्जेंट का काम क्या होता है, जो कपड़े धोने का प्रोसेस है वो कैसे क्लीन होता है कि आपका जो भी सोप होता है, जो भी साबुन होता है, या फिर जो आप सर्फ वगैरह इस्तेमाल करते हैं, वॉशिंग सोडा वगैरह इस्तेमाल करते हो, इसमें एक प्रॉपर्टी ये होती है कि वो पानी के साथ घुस जाता है और वो कंप्लीट एक मॉलिक्यूल बना लेता है, एक, एक होमोजीनियस मिक्सचर बना लेता है। एंड एक एक धागा जो होता है आपके कपड़े का, यानी कि जो भी आपका कपड़ा है उसमें एक एक धागे के अंदर ऐसे घुस जाता है और घुसने के बाद क्या करता है, जो भी सॉइल होगा उसको वो क्या करेगा, रिलैक्स कर देगा, यानी कि डिकम्पोज कर देगा वहां से। तो जो भी सॉइल जो धागे को पकड़ा रहेगा, फॉर एग्जांपल ये धागा है और जो मिट्टी गंदगी लगी थी वो सॉइल को ऐसे पकड़ी हुई थी, थ्रेड को पकड़ी हुई थी, तो, तो जैसे उसके ऊपर क्या आ गया, एक तरीके से हमारा सॉल्यूशन आ गया, यानी कि जो आपका पानी और जो डिटर्जेंट है उसके मिक्सचर आ गए, वो धीरे धीरे उसको क्या करेंगे, वहां से रिमूव कर देंगे ऑटोमेटिकली। थोड़ा सा आपको एक्सटर्नल प्रेशर लगाना पड़ता है, आपको हाथ से ऐसा करना पड़ता है, या फिर आप वॉशिंग मशीन का इस्तेमाल करते हो तो मशीन उसको घुमाएगा। तो because of that external pressure, external pressure जब आप दोगे तो धीरे धीरे क्या हो जाएगा, वो सब जो है वाइप आउट हो जाएगा। एंड जैसे आप उसको क्लीन करके एंड फिर पानी में डुबा के निकाल दोगे, निचोड़ दोगे, तो आपका जो भी सॉल्यूशंस था, यानी कि जो भी गंदगी था, वो सब क्या हो जाएगा दोस्तों, वहां से निकल के बाहर हो जाएगा। क्लियर है दोस्तों? तो उम्मीद करता हूं कि क्या होता है डिटर्जेंट एंड डिटर्जेंट को कैसे नॉर्मली हम लोग लैबोरेटरी में तैयार कर सकते हैं अगर आपको करना है तो। एंड सेकंड इंपॉर्टेंट चीज कि वो कैसे क्लीन करता है क्लोथ्स को और ये क्यों हुआ, वाई डज दिस हैपन, तो ये सभी चीज आपको क्लियर हो गया होगा। तो आज के लिए मैं बस इतना ही स्टॉप करूंगा हमारा लेक्चर को, छोटा सा ही टॉपिक है, तो दो लेक्चर में हमारा ये जो चैप्टर है कंप्लीट हो जाएगा। तो आज हमारा आधा चैप्टर यहाँ पे खत्म हो गया है। बहुत ही सिंपल है, बहुत ही इफेक्टिव है और आपको याद रखना बहुत इंपॉर्टेंट है ये चीज, और ईजिली याद रख पाओगे। तो आज क्या पढ़ा हमने, बेसिकली क्या होता है टूथपेस्ट एंड क्या होता है डिटर्जेंट, कैसे होता है उसका क्लोथिंग का I mean to से वॉश कैसे होता है क्लोथ्स, ये सभी चीज़ हम आप लोग ने आज पढ़ा। एंड मैं पूरी उम्मीद करता हूँ कि ये टॉपिक बहुत ही इजीली आपको समझ में आ गया होगा। तो आज का लेक्चर इतना ही, आगे आने वाला लेक्चर जो हमारा लेक्चर नंबर टू लेके आऊंगा उसमें ये चैप्टर को टोटली कंप्लीट करूंगा। तो बस आपको थोड़े से दिन का इंतजार करना है, जल्द से जल्द आपको लेक्चर मिल जाएगा। तो आज के लिए इतना ही। कैसा लगा है हमारा आज का लेक्चर वीडियो दोस्तों, प्लीज हमें कमेंट करके बताना है। और अगर ये वीडियो आपको पसंद आए दोस्तों, यूजफुल लगा है, तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपने सारे फ्रेंड्स लोग को, फटाफट से शेयर करो दोस्तों। कितना इंपॉर्टेंट चैप्टर है, कितना ईजी और कितना सोचने वाला टॉपिक है कि ऐसा चीज भी हो सकता है क्या, और जो हम लोग करते हैं डेली लाइफ में वो चीज का मतलब हमें पता है क्या। तो फटाफट से शेयर कर देना। एंड अगर आपने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर देना, ताकि जब भी हम लोग वीडियो लेकर आएंगे आप लोग को नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। ठीक है फ्रेंड्स, तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में। ये वीडियो देखने के लिए thank you and good bye.